हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में जानेंगे प्लगइन सॉलिड इंस्पेक्टर के बारे में। सो बेसिकली प्लगइन का नाम है सॉलिड इंस्पेक्टर और आप इसे एक्सटेंशन वगैरह से डाउनलोड कर सकते हो। इसके ऊपर मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है, उसका आई बटन में यहाँ पे लिंक या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगा, पहले आप उसे देख सकते हैं। देन बेसिकली ये प्लगइन करता क्या है कि आपका ऑब्जेक्ट सॉलिड है या नहीं वो बताता है और उसे फिक्स करता है। सो, हम पहले जानेंगे सॉलिड होता क्या है sketchup के अंदर। sketchup के अंदर सॉलिड वो होता है जिसके अंदर ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ओके, इसके अंदर पूरा ये हॉलो रहेगा, इसके अंदर कोई भी प्लेन सरफेस या कुछ नहीं होगा। अगर ये मैंने और उसके लिए ये ग्रुप या कंपोनेंट होना ज़रूरी है। अगर ये ग्रुप एंड कंपोनेंट नहीं होगा तो वो सॉलिड होगा ही नहीं बेसिकली। उसके लिए सबसे पहले हम ग्रुप करेंगे। अभी भी अभी इसके अंदर चांसेस क्या होते हैं कि जब जैसे अगर मेरा ये अंदर एक प्लेन है सपोज, तो ये मेरा सॉलिड नहीं है, कैसे पता चलेगा? वो यहाँ पे पता चलेगा, ये ग्रुप दिखा रहा है। एंड अगर मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, पहले जो मेरा स्क्वायर था मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे, देखो सॉलिड दिखा रहा है। बट अगर मैं इसे एक्सप्लोड कर दूँगा तो ये सॉलिड नहीं दिखाएगा। अभी मुझे सॉलिड होने के लिए ग्रुप या कंपोनेंट करना ज़रूरी है, तो मैंने ग्रुप कर दिया। सो बेसिकली अभी मैं आपको बताता हूँ ये वर्क कैसे करता है। मेरा यहाँ पे एक ओपनिंग है, सपोज मैंने इसे डिलीट कर दिया, ओके। अभी मैं इसे क्लिक करता हूँ, ये मैं सॉलिड इंस्पेक्टर पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे दिखा रहा है फेस होल्स वन। आप फिक्स पे क्लिक करोगे अपने आप ये पैक कर देगा उसे। अदरवाइज़ हमें कैसे करना पड़ता था, पहले अंदर जाके अंदर जाके इससे ऐसा पुल करके, अभी ये मेरा सॉलिड है, यहाँ पे देखो सॉलिड दिखा रहा है, यहाँ पे भी नो एरर्स दिखा रहे हैं, ओके। मैं आपको एक और दिखाता हूँ। अगर मैंने ये फेस यहाँ पे रखा है, आपको हाइड करके दिखाता हूँ ये कैसे दिख रहा है अभी फेस, ओके। अब मैंने इसे सपोज अनहाइड, अभी यहाँ पे मैंने इसे अनहाइड किया, ओके। अभी आप एक्सरे में देख सकते हो कि मुझे फेस दिख रहा है अंदर। मैं जैसे ही अभी सॉलिड इंस्पेक्टर को देखो फिक्स करूँगा, अभी ये मेरे सिर्फ आउटर लाइंस दिख रहे हैं, अंदर से मेरा सरफेस जा चुका है, ओके। नॉर्मल पे अभी आके देखते हाइट, ये देखिए, तो ये पूरा मेरा सॉलिड हो गया। सो, काफ़ी यूज़फुल प्लगइन है। आप सॉलिड टूल जब यूज़ कर रहे होंगे तो उसके लिए काफ़ी यूज़फुल है ये, बिकॉज़ आपका ऑब्जेक्ट सॉलिड होना होना ज़रूरी है वो टूल यूज़ करने के लिए। तो कभी कभार मैनुअली पॉसिबल नहीं हो पाता कि हम ढूंढ के ऐसे करें, तो ये सॉलिड इंस्पेक्टर की हेल्प की वजह से हम फिक्स कर सकते हैं। देखिए सो अगर ये आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव एंड यूज़फुल लगा please subscribe to my channel and thanks for watching.